हेलो गाइस, टेरो विद मदिल उनिवर्स में आपका स्वाबत है कैसे हो आप सब, I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे अपने और आपको पॉजिटिव की हुए होंगी गाइस, आज हम जो रेडिंग कर रहे हैं, उसका टॉपिक है, 10-10 पोर्टल आपके लिए कौन सी प्रचन्ड चीत को लिख कर आ रहा है ये एक जनल रेडिंग है गाइस, हो सकता आपके साथ रेजोनेट करी, ना करी, जो बत आपकी सिचुशन के अकॉर्डिंग आपको रेजोनेट करती है, उसे प्लीज रग लिजेगा, बाकी को जने दीजेगा तो देखते हैं, 10-10 पोर्टल आपके लिए कौन सी बड़ी चीत, प्रचन्ड चीत को लिख कर आ रहा है आपकी लाइफ को बदलने वाला है यह एक टर्मिलेस रेडिंग के काईस तो आपको कभी भी इससे देखोगे, यह आपको हेल्प करेगी नमबर फाइफ करेंगे लाइफ करेंछद को करेंगे डिरे जो चींजरियर अब करेंगे होए जैसे 10-10 पोर्ट जो है यह एनर्ची है 10-10 कि 10-10 का मतलम क्या है विट्री को शो करता है तुक्सिस को शो करता है उस बात के बारे में बताता है की एक समय में आपने तकलिक पे बहुत जादा जहली है, एक समय में आपने बुरी परिवर्तनों का सामना बहुत जादा किया है, फिनांशल एंड मेटेरियल चेंजर्स आपकी लाइफ में कुछ ऐसे आए, जो संभावित नहीं थे, जिनकी पॉसिबलिटीज आपको नहीं लग रहे थे, कि ऐसे हाल में भी आपके इस्ततियां जाएगी, पैसो को लेकर हो सकता है, केरियर को लेकर हो सकता है, सड़न चेंज ह जाना, सड़न कुछ बुरा हो जाना, या कुछ ऐसा जो अनस्वेक्टर था, जो आपके लिए एकसप्ट करने लायक नहीं था, कि आपके द्वारे जो मेहनत की जा रही है, उसके बाद में भी इतने बुरे परिवर्तन आपकी लाइफ में यका यक गटित हो गए, जहां पर आपको संबलने का मौका ना दिया गया, उसके बारे में बात की जा रही है, मतलब क्या है इसका, कि आपके पैसो को लेकर और केरियर को लेकर कुछ ऐसे बदलाव आपकी लाइफ में हुए गाइस, जिनको लेकर आपकी लाइफ का डारेक्शन ही बदल गया, यू कहलो इस त परिस्त्या बिलकल अलग है, और अभी जो परिस्तियां बदली है, चेंज हुई है, भहाँ पर आप हिम्मT रख रहे ह Leben हूए हो, यू जबने की कोशिश कर, वहाँ पर कुछ ऐसा तरीका उपनानी की कुश चिश कर हो जिससे ये बहतर में चली जाये पहले से बहतर में चली अब ही आप की थिंक अलग चल लेजैगे, अब आप चाहते हो कुछ इस तरीके का है,S आपढस था है, यह चाहती है यह इस तरीके की इस्तती अफंड जाए, पहले से बैठर में जाए और ऐसी इस्तती फिर से उत्पल नहीं हो. बतलब इस समस्या को पूरी तरीके से समूल रूप से नश्ट करने के बारे में कहता है ना किसकी जड़ कोई खतम कर देना इस बार वो वली बात है यानि क्या है कि बूरे हालात आपके लाफ में क्रियेट हुए है ना तसका बात में आप इन हालातों से अतने तकलिफ में आए हो कि हालातो को पूरी तरीके से खतम करने के लिए पत्क पर हो चुके हो उत्सुख हो चुके हो क्या में इस तरीके से कहता हमा कि пр Elliot करना आ है और इनमें सुधार भी करना, दोनों चीज़ा आपके दिमाग में चल रही है यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि जो परिवर्तन बुरे आपको देखने को मिले हैं यका यक उनमें परिवर्तन हो जाना कैसे कि अब उनसे जो लॉस हो रहे थे वो लॉस का रुक जाना एक बार और रेकवरी होना और आप क्या चाह रहे थे आप चाह रहे थे इसे ठीक हो जाना, इसमें बहतर ही आना इसमें चेंज आना क्या चाह रहे थे, आपका चाहा हुआ वो चीज़े होगी क्योंकि यहां पर यह कहट कहता है आपने मैनिफेस्ट किया इस प्रॉब्लम के समय में बले आप कितने भी नेगेटिव हुए होंगे कितना भी अपने बुरे खयाल आपके मन में आया होंगे लेकिन ऐसे परिवर्तन के समय ही आपके एनरजी ने इतना बड़ा कमाल कर दिया अपनी विश्ट को मैनिफेस्ट कर लिया आप क्या चाहते हो आपका चाहा हुआ बहुत जल्दी फलने वाला है और आपके लाइफ में फिनांशल मेटर को लेकर मेटेरियल चेंजिस को लेकर ब बुद्धी जो इतना सपोर्ट कर जाए कि वो कमाल करके दिखाए आपको इसे कहते है ना धमागेदार जीत इसे कहते है प्रचंड जीत कि जो इनसान हारता हुआ नजर आ रहा था है यक परिष्टितिया बदल जाए और वो जीत जाए ऐसी चीज़ जाए और यहां पर यह मुकाबला कर रहा है बहुत सारी जुंडे के सामने और बहुत सारा जुंड एकदम तो पहरा दिंगे वा बंदेनको accepted और अंदर से डर रहे और खुद परिष्टित ऐसी बंदे साथ माझ गाता है और पूरी स्थिति बदल जाती है और वो बंदा अकिला जीत जाता है यहाँ पर बिल्कुल कुछ वाइसा इससे कहते हैं प्रचंड जीत का हो ना ऐसे कहते हैं कि मालिक का साथ जब होता है ना पर इससे कितने भी बिगड़े हुआ हाला तमें क्यों न दीके एक परसंट ही लगे ना कि जीत सकते हो वो तब भी क्यों रखना चाहिए जब तक प्राण होना तब तक लड़ते रहना चाहिए तब तक हर नहीं मानने चाहिए कभी भी मिरेकल हो सकता है मिरेकल से कम है क्या मेरे शेर मेरे योद्धा इतना फाइट किये हो तो क्यों ना आपके लिए प्रचंड जीतो 1010 पोर्टल देख लेना क्योंकि इसके बाद में दशेरा फिर दिवाली यह आएगी असत्य पर सत्य का जीतना तैय है चिंदा मत करो परेशान मतो परेशान मतो आपके कर्म मालिक ने देखे है कभी-कभी हालात क्यों बनते पता है कभी-कभी लाइप इस सबक सिखाने के लिए कि बिटा इस पुरिस प्रॉब्लम जेलते हैं अचानक प्रॉब्लम लाइफ में आ जाती है कि मालिक मैंने ऐसा कभी कुछ किया नहीं है जब तब जब से समझने लगे है ना मैंने अपने द्वारा जानकर किसी का बुरा नहीं किया फिर ऐसे परिस्तितिया क्यों भोगने पड़ गई हमारी एक सबक को बताती है एक ज़न को बताती है एक वी इस इस्तति सिखाने के लिए अस इससको समझ जो ऊची यह किया समझाना चाथा एक बात कहों यह बहुत हिमत रदे उलगी कि कभी लाइफ में कोई प्राब्लम क्रेट हो जाती है ना, तो एक बार परेशन हो जड़ा एक बार गुस्सा आता है, बोलो कोई बात नहीं, गुस्सा कर लो एक बार कोई दिक्कत नहीं, पर तसले से शांत हो सकती है, पांच निर शांत हो जाओ एकदम, इतनी समझदार कोई चीज़े होती नहीं है उस तहत तक में जाने की कोशिश करो अपने आप solution मिल जाएगा और जैसे हम समझ लेते हैं ना बनना चीज हो जाता है सची कह रही हो गाई इतने बरतक की चीज़े समझ यह क्या वशक्त होते हैं हम क्या करते हैं हम उन चीज़ों में बदलाव स्व हैं जब ऐसी शिचुशन क्रेट हो जाते हैं तो हम उस समय उसे accept नहीं करते हैं हम उस समय चाहते हैं कि इसमें ना बदलाव हो जाए और यह ठीक हो जाए और उस हद तक में बुरे परिवर्तन को स्विकार नहीं करते हैं लेकिन एक समय के बाद में हम क्याते हैं कि अच्छो मालिक करते हैं हमारे अच्छे के लिए करते हैं एक एक वीडियो में सुना था मैंने कि उसमें बताया गया कि मालिक कभी कभी क्या करते हमें ऐसे लोगों से जान बूच कर दूर कर देते हैं जो हमारे लिए हीतेशी नहीं होते हम सोचते हैं कि यह हमारे लिए बहुत समय ऐसा है बहुत सारे लोगों का real behavior क्या है वो आपके सामने लेकर आएगा और जो changes हुआ है ना या आपके अहित के लिए नहीं हुआ है या आपको नुकसान पहुचाने के लिए नहीं हुआ है इसका तो 100% है जो भी नुकसान हुआ है जो भी नुकसान हुआ है उसकी बरपा की बस यह बात है कि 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 मेंटल कॉंफ्लिक्ट ओके इससे तो बाहर आना ही है गाई इससे 100% बाहर आउगे टेंडन पॉर्टल आपको लेका आएगा क्या मेंटल कॉंफ्लिक्ट क्या होता है क्या होती है परिशानिया यह क्या होते है चलेंजस मैं इन चीजों को नहीं जानता नहीं जानती यह वला भाव क्योंकि आपका कॉंसेंट्रेशन क्या होगा अपने समस्या पर फोकस करना और उसके लिए फाइट करना बस यह बात कर्मा बनाने वाले बात यह नंबर 8 का पर टार्गेट भड़े आस अफलता मिल रहे है लेकिन फिर भी उसे उसे हैंडल कैसे करना बैतर तरीके से इसके बारे में क्योंकि यहां पर मैंने कहा ना काईस कि सच में आप पर मालिक की कृपा बढ़ सेगी हाड़ते हाड़ते जीत जाओगे देख लेना जीतोंगे आप आप सही रह पर हो आप परैषा नहीं हो किना सफलता भी झील नहीं पढ़ रही है न तो यह नही वेलिधा कि जो सचो मुल्यांकन करो वहश्य करो कभी कभी गलत मुल्यांकन पर पहुंच जाते है तो यह चीज रहना एक नेगटिभ थोटा ओर और नेगेटिव थौट और नेगेटिव थौट ऐसे ऐसे बनते जाते हैं यह नहीं करना है। टैंटैन पॉर्टल तो राइफ को बदलने बना होगा। देखले ना। और यह पोर्टल के बाद में देखना आप चाहें कुछ करो ना करो आपके एनर्जी भी काम करेंगी देखना आपके एनर्जी का जो लोग मिस्यूस कर रहे थे ना अब वो मिस्यूस नहीं कर पाएंगे यह फरक बहुत बड़ा है काई सो यह समझ लो ब्लेसिंग काम कर रही आ आपके चेह रहे में γलोव देखना है, आप में एक मानशिक शान्ति हैती और गातीय दीखना का हैниц आपके एडड़िद की लोगों में कुछ लोगों में ऐस їद्ण तरफिस्ट क connectivity को बहता है और ज़्यादा उबर कर आपके सामना आएगा, आप सुचों कि ये कैसा, उस टाइम अपनी मानशिक शांती को भंग नहीं होने देना, बस नोटीस करना चीजे, बहुत सारी चीजे और ज़्यादा कुल कर सामना आएगी, क्योंकि जैसा कहाना, ये पोर्टल ऐसा होगा, जाहे है आप प्रियास करोगे ना, तो मालिक आपको किसी मामले में जीताएंगे, और आपके एनरजी चो है ना, उसका भी लोग मिसिउस नहीं कर पाएंगे, और कहीं निकि आपके एनरजी का प्रभाव पे देखना गायज, लोगों को अपने आप, पीछे धकिलने में मदद करे अवरंं आप 10 के अंजी यह estásdri नंबर देत्गें आज कल आपको नंबर अब 55 नहीं 55 में देखनेMart". यह है, 555 को count करो, 5555, 555, इन्हें count करो कितना होता है, 15 नमबर होता है, 15 नमबर को count करो, 10 प्लस 5 कितने होता है, 6 और 6 के energy क्या लेकर आती है, इस वज़े से कहां जा रहा है कि अब आपको 555 के energy नाजराएगी, एक निव बिगनिंग होने जा रही है, खुश हो जाओ, खुश हो जाओ मेरे शेर, आप पर जितने भी अरूप लगे हुए हैं ना, आपकी इमेज को लेकर जितनी बुरी बात आपको सुनने को मिल आपकी स्वाबी मन को जो ठेस पहुचाए गया है ना, उसको लेकर हिसाब कि होना अब, definitely होना, क्योंकि यहां पर असत्य पर सत्य जीत रहा है, यहां पर किसी की खुशी लौट कर वापस आ रही है, बहुत समय बाद में, किसी को अपनी respect फिर से मिलने वाली है बहुत समय बाद में, अभी तोड़े टाइम पहले एक रिडिंग माया था, रोता हुआ औ मैं दो बार कहा है इन दिनों में, और मैं कहरी होना, मुझे जहरे नजर आ रहे पता है, कि मालिक मत किस प्रकर से शुक्रा अदा करो आपका, मैं किस प्रकर से धन्यवाद करो, मन करता आपके चराण पकड़ू, मुझे कितनी कुशी दी है आपने, और बक्काय का कोई है, ऐ मुझे पका पता है, मैं जिस तरीके से कहते हूं, इस एनर्जी को एकसप्ट करने की कोशिश को रहे होगा, और मुझे ऐसा लगता है बहुत जल्दी वाली से पहले पहले कुछ अच्छा आपकी लाइफ में होने वाला है, दीवाली बहुत दूर की बात, उससे पहले हो जा अपनी responsibility का निर्वा करते हैं, उनके लेफ में ये फले गीजड़ी में, पकाइदा फले की, मैं फिर से कहूं, इन दिन में मैंने दूसरी बार कहा है, मेरी intuition भी कह रही है अभी, रोता हुआ आसु आख में और मुस्कुरहट, बहुत प्यारी दिल से, आत्मा से वाले, इन्ह शब्दों में बया करना बहुत मुश्किल होती है, ये तारीके ऐसी होती है, जो ता उम्र आखरी सांस तक बुली नहीं जाती है, उन्हीं मैंसे ये तारीक होगी देखना, जो अब आने वादिया आपकी लाइफ में, जबकि दुख को पूरी तरीके से गतम करेगी, जुब आपको पता चल जाएगा कि तकलिफ की हद जो थी ना वो खतम हो गई, अब फिर भी आसान ही है, और देरे-देरे करके बाकी की प्रॉप्लम भी सौन, ये चीज़े आपके साथ होगी है, इसे कहता है प्रस्चन रजेट, इसे कहता है मालिक ना कहा ना, बेटा शान्त हो जा आपके ना, तब हाँ, मालिक ना मुझे इशारा दिया था, मुझे इंजल संबर नजर आ रहे थे, मुझे फैदर्स नजर आ रहे थे, रीडिंग में बार बार आ रहा था, पर मैंने भी स्वास नहीं किया, मालिक मुझे माफ करना, तो जो मुझे खोशिए अब दी है ना, तो मेरी शिकायत खतम, मैं खुश हो मालिक, थैंके सो मच और आ लाव यह सो मच, आप में ना, पॉजिटिविट कितनी आती है वो देखना, इवन मैं सच कह दो, अब आपको पता है नंबर सेवन के अनरजी बहुत नजर आईगी, और आप में परिवर्तन बहुत अच्छे ह आती है, रहा को बदलती है, आप अपने ट्यूटी बहुत अच्छे से निभाओगे, आप अपने कर्मा बहुत अच्छे करोगे, और यूनिवर्स पर बिलिव आपका बहुत ज़्यादा होगा, और आप स्प्रिचूल होते जाओगे, यह डारेक्शन चेंज होने का मतलब क कि हाँ, फेमिली के प्रती करते भी को निभाने वाले बात, लेकिन यह कोता नहीं कि जिसे यूश्व ने हाथ पकड़ ले होता ना, परमात्मा ने हाथ पकड़ ले होता ना, बस वैसे ही, कि अब मालिक पर इतना ट्रस्ट हो जाना, कि ऐसी विपदा में, अगर मेरा साथ द लिए है, वह वाली बात, तो आपको नंबर 7 बहुत जादा नजर आएंगे, 777777 क्यों, कि ये समय वो होगा, ये आने वाला समय वो होगा, जो आपको जीताने के साथे साथ, आपकी money problem को खतम करेगा, आपकी career में growth लेकर आएगा, तो आपको चिंता नहीं सताएगी, अपन करना आसान होगा, उन्हें manage करना बहुत आसान होगा, तो आपका ध्यान कहता है काम के अलावा भी, एक कहता है कि अब अलग ही चलेगी, आपकी दिन चलेगी अलग चलेगी, जहां आपर universe के साथ connection होने के लिए, आप खुद तो खुद समय को manage करोगे, हो सकता है meditation करो, हो सकत प्रकर से खुद में अकेले बैठो और universe के साथ बास्चित करना, बहुत सारे भाव आएंगे कारसाप में, एक जैसे होता न, एक इंसान इस बात को accept कर ले, कि मेरी यात्रा केवल इस दुनिया तक मैं नहीं है, ये बड़ा गैन विचार है, universe, मैंने का न, मनजिल यही है, हम सब की मनजिल यही है, ये तो बस चैलेंजेस है, कि किर्दार बच्चा कितना अच्छा निबाता है, और आपका किर्दार देखा है मालिक ने, और जब बच्चा साथ दिखाता न, वो मालिक को भी पसंद आता है, जैसे हम को देख ले, कि अगर कोई बच्चा कहीं पर गिर जाता है, लेकिन फिर उठकर, मतलब परेशान नहीं होता है, हिम्मत दिखाता था, हमें भी कितनी खुशी होती है, जैसे एक एक ग्जम्पल मैंने पहले बताया था, बहुत पहले की बात है, मैंने एक वीडियो देखा था, उसमें क्या था, एक बच्चा साइकल चला रहा ह और देखकर ऐसे लगाए कि उसे बच्ची को चोट लगी होगे, उठकर ना नाचने लग जाता है, तो मन इतना खुश होता है कि कितना सास दिखा, उसने परिस्तिति को चेंज कर दिया, जहां पर वो रो सकता था, लेकिन उसने हासा है, उसने मुस्कुराया है, हमें कितनी हुए है ऐसी परिस्ति में, अगर आपने सास रखा है और द्रण निश्य रखा है, लाइफ में परिस्तिया बदल जाएगे, मेरे मालिक सब कुछ अच्छा कर देंगे, वो साहच होता है ना, वो मालिक पर एक ट्रस्ट को बांधता है, कि बच्चे को मुझ पर ट्रस्ट है, अब एक ट्रस्ट तूटने नहीं दिया जाता है, जो अभी के रormuş बता दिनगे आपको, कि आपका ट्रस्ट तूटा नहीं है, मालिक की कलाकारी देखना अब, है ना, मालिक की कलाकारी देखना, नमबर सेङ्स, यह ये लो, क्या चाहते हो मेरे शेर, अग तो कंफर्म कर करकर के आ रहे हैं मैसेज और अब देखना आपकी खुद की आत्मा जो है नहीं एकसेप्ट करेगी कि नहीं मेरे दिल को सांधोना देने के लिए नहीं है क्योंकि आपको भी पता है सच कहो ना अब ना आपका भी इंट्यूशन का हाल इतने अस तर पर तो आ गया है कि यह चीजे मे इतना श्यूर होकर कह रही हूं ट्राइ करके देख लेना आपका खुद का दिल कहेगा यह चीजे मेरी लाइफ में होने वाली है डेख लेना क्योंकि यूनिवर्स खुद चाहते हैं कि आपके इंट्यूशन भी आपको बताए दर्द भोग लिया है अब सुक जीने के लिए तयार हो सुक्या कहते है वो देखना रश्पक्ट कितने मिलती है वो देखना नंबर 3 कि या ना चीजसे मां संबाल थे बच्ची को वैससरा संबहला है मालिक मैं अब आपके निर्द कीज़ा आच्छह जाते हैं पता हैं देखना जो भी निर्द मोगी वह रही जाएगा वह आपका लिया हुआ फैसला वो सही जाएगा, आपका लिया हुआ फैसला आपको विक्टरी दिलाएगा, आपकी लेक्ट में चेंज लेकर आएगा, मेंस क्या है, कॉन्फिडेंस का बढ़ना, दूर दुरश्टिता अच्छी होना, ग्यान समझ का उप्योग करना, ऐसे सिचुशन में, जहाँ पर किसी इंसान का दिमाग हैंग हो जाता है, जहाँ पर कोई सपोर्ट करने वाले हैं, उल्टा निंदा करने वाले, उल्टा बढ़ जाता है, और वहाँ पर कोई अपने आदर पर फैसले लेने की कोशिश करता है, जहाँ पता है अगर चोक हो गई, गल्ती हो गई, तो कितना बड़ा नुकसान हो सकता है, लेकिन फिर भी इश्वर को शाक्षी मान कर, मालिक आप मेरे आगे हो, और मैं ये फैसला ले आप संबालना, दिमाग में सौ बाते हैं, मतलब क्या है पता है, ये वो इस्तती है, गाइस की सच कह दो, कि कोई इनसान मालिक के हवाले करके सारे इस्तती है, एक कितना जीवन मरन का, पूरा सब डोड़ च होती है, वो मालिक के हाथे, कि मालिक अगर इसमें थोड़ी गल्त प्रस्ट नहीं होगा, वो इस्तती आप संबाल देना, है ना, मतलब एक अंदर से आपमा थर थराती है, ये वो सिचूशन आया, लेकिन वहाँ पर यूनिवर्स पर ट्रस्ट रखे क्योंकि इसके लाव आप्शन नहीं है, कोई एक्शन उठाना पड़ता है, और वहाँ पर कोई बंदा इतना ट्रस्ट करके कोई एक्शन ले ना, वहाँ पर कैसा सपोर्ट ना मिले, हंड़र परसंट आपको सपोर्ट मिलेगा, एक गाना आ रहा है मन में, पहले भी गाया था मैंने, दुख बरे दिन बिते रे भाया, अब सुक आयो रही, ये गाओ अब, ये बाके म टैन टैन पोर्टल सब कुछ बदल देगा, आपको ऐसे पोर्टल में या ऐसे डोर आपके लिए उपन होगा, जिसमें आप प्रविश कर जाओगे, जहां से आपकी परेशाने घतम होगी, जहां से शिचुशन टर्ण होती हुए नजर आएगी, जिस परिस्तिती में आप ज इतने सारे प्रियास आप क्या सफल गए और कितने सारे लॉसेस का सामना आपने क्या है, यह सब काउंट कर लो क्या क्या हुआ था आपके साथ, अब जो पोर्टल में आप जा रहे हो, जो समय आपके लिए आ रहा है ना, उसके बाद में मलेक का जस्टिस देखना, आप उस से हटकर दूसरे इस्तथी में आ रहे हो और उस इस्तथी में कोई और लोग जा रहे हैं वहीं चीजे दोसिए और देख लेना गार, यही चीजे होंगे इसवजे से अभिए प्लान बनाएं के आपकी विरुद में. उस प्लान में वह वैसे ही धहसे जाएंगे. जैसे और प्लान बनाएंगे मसम आपकी विरुद में जोंकि अभी हा जोड़ेंगे. आकिरकार सब कुछ अच्छा हुआ सची कह रही हूँ कहें कहीं पर कुछ इस्ततिया आपके खुद के चेरे पर ऐसे मुस्कान लेकर आएगी funny moment कहते है ना बिल्कुल कुछ वैसा होगा जहाँ पर मन खोश हो जाए कि न्याए पर हो रहा है ना और दी चेरे पर मुस्कान देकर गेनियाए हो रहा है क्योंकि पता है मालिक को कि बच्चे के लोगा अंदर आत्मा तक रुई है इस बार बच्चा इतना भी कमजोर नहीं है लेकिन इस बार बच्चे की आत्मा रुई है वो बढ़दाश नहीं होता है सब्सक्राइब करें बर्दाश्ट नहीं होता है है समझने वाले समझ सकता है हार्मानी नमर वानी यह देखो मेरे दिल ने जो जहां मिल गया आगे मुझे नहीं आता गाना कुछ अच्छा गाना है इसके लिरिक्स भे बहुत अच्छा है यह बिलकुल मैसा मन चाहे चीजें हो जाने मन चाहे जैसे परिस्थिते कुछ की फेवर मादाने मालिक मुझे हर्मनी मिल गई मेरे साथ जस्टिस हो गया मेरे साथ मेरे कलोगा थैंक्यू सो मच मेरी चिंताओं क को खतम करने के लिए मेरे लाइफ का सबसे बड़ा बर्डन खतम करने के लिए 1010 पोर्टल एक बहुत बड़ा चेंज लेकर आएगा काईस आपकी लाइफ को सिक्यूर करने वाला है आपके हाट को ओपन करेंकर यका-एक काईस देख लेना मुझे ऐसा लगता है 1010 पोर्टल पंद्रा ओक्टोबर है यह इट हो सकता है आपके ले कुछ विशेश काम करें यह भी हो सकती है 6 ओक्टोबर भी हो सकता है जूकि 6дж के इनरज्य झूरूर रही नहीं की 10 ओक्टोबर के बाद का ही समयो उससे पहले ही क्यूंकि यह एनरज्य कुछ ऐसी होती यह पहले ही कमा करना इस्टर्ट कर देती है है तो रड़ी रहो गाइज अब तो चीजिया बदलेंगे और अब आसे परिवर्तन होंगे जहां पर जैसे आपको सोचने का मौका नहीं मिला ना और लोगों को सोचने का मौका नहीं मिलेगा समझ closely हो ना आपके life में देखो एक चीज देखना इन दिनों में आपको दीरे दीरे करके थोड़ा थोड़ा करके इसि agree फािदा होना इस्टाट होगा, यह कहीं न कहीं से सपोर्ट मिलना होगा जो आपको लगे कि सारे दर्बार से बंद हुए में तो एक युड़की सही लेकिन खुली हुई है और वहीं काम करें जिसे मैं न यह कह उन्हार एक बहुत चूटी सी हैल्प जैसे एक ऐसी help जहाँ पर ऐसे लगे ये क्या मेरी मदद कर देगी कि इससे क्या हो जाएगा मेरा और वहीं जी इससे क्या हो जाएगा इससे जो होता है न वो देखना और वहीं चोटी सी help आपकी life को बदलने में काम आएगी और उस help को कभी नहीं भूल पाओगे ये चीज़े आपके life में मैंने कहा न कुछ चीज़े ऐसी घटे दोगी गाएगा जो उधारण के तोर पर आप और लोगों को कहोगे और लोगों को समझाने की कोशिश करोगे देखना कि पहले बाद तो हर भी मानने चाहिए और दूसरे पर उम्मीद करके बैठना चाहिए कि miracle होता है और ऐसे miracle होता है जहां पर ऐसे miracle की करना भी नहीं कर सकते है और मालिक का ऐसास होता है और कभी भी छोटी help को छोटी help नहीं मानने चाहिए दिखती छोटी है क्यों दिखती है ताकि दुश्मन लोगों को भी यहीं ऐसा तो इससे क्या होगा जैसे आपको लगा इससे क्या होगा लेकिन जो होता है न वो बड़ा कमाल का होता है बड़ा कमाल का होता है तो जीतने के लिए और फते के लिए तयार हो जंडे गाडने वाले हुआ सच में है अपनी हिम्मत के अपने सास काड मेरी अनरजी बहुत अच्छी है आई मैं बहुत कोश्छ वह जैसे ये वाला काडन भी मेरी इनरजी ऐसे मन्त रमुग दोने वाले है अब मैं दल से चाहते हूं जल्दी से जल्दी मुझे मेंसेज करके करे कहो कि मैं मैं जड़ में इतना मिरेकल हुआ है इतनी एक अच्छा हूआ है और हारी हुई बाजी जीत कई लाइफ में सक्सेस मिल गई लीकल इस्यू में आपको जीते हुए पा रही हुआ है सच में ऐसले इसमें चिंता नहीं है, इसमें चिंता नहीं हो, ठीक है, हर्मनी के लिए तयार है ना मेरे शेथ, और new beginning के लिए, मालिक पूरी तरीके से आपके support में है, कोई कुछ भी कहे, किसी की बात को, ठीक है ना, ध्यान में नहीं रखना, परिशानी नहीं होना, अब चार लोग क्या कह उसकी परवाने आप सही हो, आप सच्चे हो, आप सही कर्मा कर रहो बस उस पर विलीव रखो, है ना, कुछ की नसरों में, और इश्वर की नसरों में, सही होना बैतर होता है, दुनिया तो भगवान से भी नाराज है, कुछ भी नहीं कह सकते हैं, तो आपके परेशन ही है, ये कैसे सोच लिया, जब आप मालिक के प्यारे बच्चे हो, तो आपके परेशन ही, आपके परेशन ही कैसी होई, आपका दुख, आपका दुख कैसे हुआ, वो मालिक का हुआ, आपके दुख में वो आपके साथ है, आपके खुशी में भी वो आपके साथ है, आपके न्याई म इसमें कितना कमाल करती है, कि मनी का रास्ता बनेगी सबसे पहला तो यह, तो उसको लेकर चिंटा ही नहीं, वो सारी चिंटा, एक सांसा रिकता को लेकर चिंटा ही होती है, ना किसी बच्चे की, वो खतम करने ही, जिससे उनका एक डारेक्शन बदले, और वो इस्प्रिच्छूल हो, और जैसे आप इस्प्रिच्छूल होते हैं ना फिर देखो एहसास आपका, देखो तो नमबर 19 है, यहाँ पर 1 और 9, और यह अपने आप में यूनिवर्स के साथ किसी बच्चे को जोडता है, बच्चे का भाग़े इतना साथ देता है, मुसीबत में रास्ता निकाल लेना, मुसीबत में मालिक का एसास करना बिलुकुल ऐसे है, जिसको कोई मेरे साथ है, कोई मेरे थ्यान रगता है, मेरे रोना उनको बरदाश नहीं होता, वो आपके दुख में भी आपके साथ है वो आपके खुशी में भी आपके साथ है हर्मनी में भी आपके साथ है आपको नंबर 619 ये भी नज़र आता है आपको नंबर 69 ये भी नज़र आता है 96 ये भी नज़र आता है ये 619 कहना ची आ गई वाँ कुछ रहो कुछ रहो मालिक सारी परिशाने ये लो खतम करने वाले हैं और आपको स्प्रिच्वल करने वाले बिल्कुल देखना आपके इंट्यूशन देखना कितना वर्क करती है जब बच्चा कोई दुख ज्यादा भोग लेता ना तो वाकई में एक बर उनका हाट शक्र ब परिवर्तन किसी बच्ची की लाइफ में टावर मुमेंट आपके बीतर खुद में समाझ आना अब बात में एक हिम्मत बना करना आपने रूप को परिवर्तित करना वो ट्रंसफर्मेशन लेकर आना ये बड़ा दुख दा ही होता है लेकिन इसका परिणाम जो होता है इसका परिवर्तन किसी बच्ची की लाइफ में टावर मुमेंट के अधार बनाये गए जहां पर लोगों ने इसका जंग कर फायदा उठाया लोगों ने जितना मिस्यूस करना था आपका जितना आपका फायदा उठाना था कि अच्छा मौका मिला है इनका फायदा उठाने के लि उनकी गदव को निड़धरित किया गया, देखा गया, इसका मतलब यह निए कि आपको नुकसान पहुचा आप तो प्रोटेक्शन में हो, आपको तो तकलिफ नहीं होगी, वो प्रोटेक्शन जो है ना ये गेरा ये एनर्जी और ये एनर्जी ना तो आपको नजर आई, ना आपको परेशान करने वाले लोगों को, रोए आप बहुत, जैसे कहा ना कि आत्मा तक रो दीज पर बच्चे के, माले को पता है, एक नेक बच्चा होता है ना, वो गलत इस्तिती के आसपास में होता है, गलत लोगों के आसपास में होता है ना, माले भी बड़दाश नहीं और इन्हों ने जो किया जम कर कि फिर मौका नहीं मिलेगा, मौका अभिश्वणी ने देंगे भी नहीं देखता है। क्योंकि इनकी कहान हदे देख ली है मालिक ने कि ये किस हद तक में जा सकता है। और जैसा जो देता है वो वहीं पाता है। किसी का समय खराब करके, किसी के महनद को लेकर, किसी को परशान करके, किसी का दिल तुखाकर कर्मा है, लोटकर Sh squeezed on savings, ये Number vous, नमबर टू चाहिए और नमबर एट के एना चाहिए यह लोग और फिर से नमबर फाइफ के एना चाहिए सारे obstacles और challenges खतम हो रहे हैं क्योंकि आप ऐसे door को ही बंद कर रहे हो और नए portal में प्रविश कर रहे हो यहां देखो financial and material changes पूरे इस तरह पर हुए और यहां पर क्या है उन्ही में सुधार कर देना आपके द्वारा खुद के द्वारा action लिया जाएगा अपनी लाइफ को लेकर बहुत सटिक जाएगा आपका प्यासला जीवन यात्रा में आप आके बढ़ेगा positive moment forward तो past के बाद तो को let go करके आप आके बढ़ जोगे जिन लोगों ने जैसा कर्मा किया है वैसे कर्मों कफल उनको मिलेगा अब आप खुश रहो tent and portal देखो किस परकार का परिवर्दन आपकी लाइफ में लेकर आरा मेरी योद्धा और योद्धा बन कर हीर है ना है ना योद्धा वही होता है जो last तक में हालता नहीं है last तक में fight करता है और आप मेरे वही योद्धा हो है ना खुश रहो और निश्चिंत रहो कुद पर और माली पर ट्रस रखो बागी किसी पर ट्रस रखने की जुरूत नहीं है ठीक है लाइफ में बहुत कुछ अच्छा होने जा रहा है अब manifest भी करो तो अच्छा manifest करना सोचो तो अच्छा आपकी यात्रा जो है वो एक नहीं दिश्चा में चल पड़ी है ऐसे ऐसे मोवमेंट आपकी लाइफ में आएंगे जहां पर सच में कहा दू गाइस कि यह केवल नहीं केवल टेंटन पोर्टर को लेकर बात है बहुत से जीजा ऐसी होगी आपकी लाइफ में जो अनस्पेक्टर होँगी खुशी का कोई ठीकाना न रहे celebration आपकी लाइफ में हो इंचे जो को लेकर होगी ठीक है तो यहीं कहूँगी कि अब लाइफ में खुशी को जीने के लिए प्राब्लम्स को खतम हो जाए इन्हें देखने के लिए रड़े रहो और माली को धन्यवाद करने के लिए जल्दी कुछी दिनों में आप माली को धन्यवाद करना इस्टार करने बाले हो माली में जी सारी प्राब्लम्स को खतम करने के लिए दनेवाद, मैं लाइफ में कोशी लेकर आने के लिए दनेवाद, मुझे सारा सुक देने के लिए दनेवाद, ठीक है, लाइक कोड़नो कोपिय के कार्ड होता है, बिल्कुल वही एनरजी है यहाँ पर, सारी जिन्तों को खतम कर पर सुक देना, आना जी, तो यह आपकी तब परेशा नहीं होना और खोश रहना, और गैस मैं एक और बात कहना चाती हूँ, कि अगर आपको पर्सनल रिडिंग करवानी है, तो डिस्क्रिप्शन में टेलिग्राम का लिंक दे रखा है, आप वहाँ पर मेरी टीम से कॉट्टेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना जी, तो अगर आपको पसंद आए, अगर आपको पसंद आए, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को कमेट लाइक शेयर कीजिए, मैं मिलती हूँ आपको नेक्स लिडिंग में, तब तक के लिए बाए